असलाम लीकुम स्टूरेंट्स हमारी ये वीडियो पिछली वीडियो की कंटिनीउशन में है इसलिए हमने लिखा more on inventory lost in a fire or by theft यानी जो inventory या जो सामान हमारा जो गुदाम में हम रखते हैं वो अगर हम लोग उस समान का नुकसान हो जाए आग की विदस से या चोरी की विदस से और उसकी amount हमें calculate करनी है वो किस तरह से calculate होगी ये हम लोग इस वीडियो में जानेंगे तो हम लोग यहां एक brief सा idea लेते हैं जो इससे पहले हमने किया हमारे पास ये गुदाम है जिसमें inventory या जिसे stock कहते हैं वो रखा हुआ है और इस में से कुछ चीजें जो है ये question हमें बता रहा था कुछ चीजें इसमें से चोरी हो गई है और हमें कुछ information given थी अब कितनी amount की चीजें चोरी हुई है वो हमने find करना है जो information हमारे पास given है इससे हमने find की account receivable account बनाकर sales को हमने यहां लिखा अब हम देखते हैं इसके इलाव dw darling information given है वो हम लोग यहां पर किस तरह लिखेगे और जो नहीं given वो account बनाकर किस त्रह से find करेंगे तो यहां पर हमारे पास sales हमने find की और यहां लिखती है अब है cost of sales यानि इन sales को बनाने के लिए cost हमारी क्या आई है तो यह हमारा यहां cost आजाएगी opening stock यानि opening inventory जो हमारी 1 जनवरी को हमारे पास inventory रखी हुई है वो कितनी है तो हम देखते हैं क्या यह question में हमारे पास given है opening inventory की information यहां पर हम लोग इसे देख लेते हैं यह 31 दिसंबर 2017 को जो हमारे पास information given है यही information साल के आखरी दिन जो amount होती है वो ही अगले साल के पहले दिन होती है यानि जनवरी 2018 को एक जनवरी 2018 को हमारे पास यही amount होंगी इसे हम लोग 2018 का opening balance कहते हैं तो opening balance जो है जो inventory का वो है 30,000 रुपीज तो हम लोग यहां पर 30,000 रुपीज इस statement में लिख देंगे यहां यह information given है जो के है opening stock की 30,000 हमने इसे यहां पर लिख दिया इसके बाद हमने लिखना है हमारे पास cost of sales कैसे आती है जो भी साल के शुरू में stock पढ़ा होता है उसमें हम लोग जो इस साल हमने purchases की होती है वो जमा करके अपनी total cost जो हम लगा चुके होते हैं इस साल के लिए वो लिखते हैं और उसमें से जो चीजें हमने अगले साल sale करनी होती है जिसको हम लोग closing stock कैते हैं वो minus करते हैं तो हमें पता चल जाता है कि इस साल जो चीजें sale हो रही है उनकी cost क्या है opening stock के बाद है हमारे पास purchases तो हम देखते हैं जो question हमारे पास given है क्या इसमें हमारे पास purchases given है इसमें हमारे पास purchases नहीं given लेकिन purchases related information हम लोग देखेंगे कौन सी है और उस से फिर हम लोग purchases का account बना कर purchases को find करेंगे purchases के लिए जो specific account हम बना सकते हैं वो बना कर हम purchases को find करेंगे तो अब जो हमारी purchases हैं जब हम लोग चीजें खरीदेते हैं और जिन चीजों के लिए हम पैसे नहीं देते अपने जो हमें sale कर रहा होता है उसे तो वो हमारी liability बन जाती है इसे हम अपने trade payables कहते हैं तो trade payables को देखते हुए यह हमारे opening यानि 1 January 2018 को trade payables इनको देखते हुए हम अपनी purchases को find कर सकते हैं क्योंके payables तब आते हैं जब हम लोग चीजें खरीदेते हैं हम चीजें पर्चेस करते हैं तो वो amount हमने pay करनी होती है तो यहां opening payables हमारे यह हैं और हमने जितनी payment इस time period के दर्मियान 31 December से 10 April 2018 के दर्मियान अपने supplier को की है वो है 1,20,000 इसको भी हम लोग देखेंगे और इसके इलावा जो हमारे यह information 10 April जिस तारीक को चोई हुई है यह information जो given है trade payables का इसे हम closing balance केते हैं इसको भी हम देखेंगे इन तीनों चीजों को इसे हम लोग अपनी purchases को find कर सकते हैं इसे हमने अपनी working to के लिया क्योंके इससे पहले हमने account receivable account बना कर sale जानी थी वो उसे हमने working one कहा था और जहां पर हम लोग यह information लेकर जाएंगे वहां पर भी हम लोग two reference दे देंगे ताकि जैसे यह information को यह देखे तो पदा जल जाए कि इससे related working से हम लोगों ने information find की है तो account payable क्या होते हैं इसके accounting nature है यह हमने जो amount है इससे related pay करनी होती है तो यह हमारी liability होते हैं और liability में जब increase आता है तो उसको हम लोग यहां पर इस account के credit पर लिखते हैं तो यहां पर हम लोग credit पर जो account payable का opening balance या increase लिखेंगे और account payable का closing balance या जो decrease होगा इसमें जब purchases के amount पे करते जाएंगे तो liability कम होती जाएगी तो हम लोग इस side पर लिखते जाएंगे तो यहां पर जो हमें opening information given है opening information हम लोग किस information को कहते हैं जो के इस साल के शुरू में है अब यह साल कौन सा है 1st January 2018 तो इस वक जो हमारे पास account payable का balance है जिसे हम लोग balance brought down करेंगे तो यहां पर हम लोग लिख भी देते हैं यह balance brought down है उसकी amount हमारे पास question में given है यहां पर हम देख सकते हैं यह trade payables या accounts payables यह एक ही बाग है तो यह हैं हमारे पास 20,000 तो इस 20,000 को हम trade payable या account payable जो account बना रही है उसके credit पर लिखेंगे और यहां पर जो closing given है 10 April को आज की तारीक का उसे हम लोग लिखेंगे debit side पर यह है हमारे पास 26,000 और जो amount pay कर चुके हैं अपने हम लोग जो payables हैं या suppliers हैं उन्हें वो हम लोग लिखेंगे account payable के credit side या इससे हमारी liability कम हो गई है तो हम लोग देखते हैं किस तरह से यह लिखकर हम अपनी purchases को find करेंगे तो फर्स January को हमारे पास जो balance है वो जैसे के अभी हमने देखा 20,000 है तो यहां पर हम लोग 20,000 लिख देंगे इसके इलावा अब 10 April जो के हमारी closing date है अभी की तारीक जब हम लोग find करना चाह रहे है जिस तारीक को के हमारे पास जो inventory की value है वो क्या है तो वो date हम लोग यहां लिख देते हैं 10 April 2018 अब इसको हमारे पास जो balance है इसको हम लोग लिखेंगे balance carried down और यह balance carried down या closing balance जो है वो कितना है यह हमारे पास 26,000 तो यहां पर हम लोगों ने 26,000 closing balance को rabbit side पर लिख लिख लिया अब जो amount हमने January से लेकर और Apple की 10 तारीक तक हम लोग अपने supplier को जो amount हमने pay की है वो amount है हमारी 1,20,000 तो 1,20,000 से इस time period के दरमयान हमारी liability में कमी आई है तो यह हम लोग जमा इसे करते हैं और देखते हैं कि यह जमा करके कितने बनते हैं और अगर हम इसे plus करें तो यह बनता है 140,000,000 1,46,000 तो 1,46,000 यहां है और जो यह account है जिसे हम लोग अपना ledger account या T account पी कहते हैं इसकी दोनों sides हमेशा बराबर होती है तो 1,46,000 में से जब हम लोग 20,000 माइनस करेंगे तो यहां पर जो डिफरेंस आ रहा है वो डिफरेंस क्यों आ रहा है वो डिफरेंस हमें यह बता रहा है कि हमारे इस टाइम पिरिट के दरमयान जनुरी से एपरिल के दरमयान इतने जो हैं account payable increase हुए है अब जो इतने account payable increase हुए है क्योंकि यह credit side पर है यहां CR लिख देते हैं credit के लिए यहां debit के लिए हम लोग DR लिख देते हैं अब credit side पर यह difference है यहनि credit side पर हमारे account payable increase हुए है account payable increase होने की वज़ा यह है कि हमने purchases की होगी यह हमारे पास यहां से आ गई हमारी पर्चेज़ जो के 1 जनुवरी से 10 अपरल दक हुई है वो है 1,26,000 तो यहां पर हम लोग टोटल भी लिख लेते हैं 1,46,000 अब यह हमारे पास बन गया है तो पर्चेज़ इसको हमने फाइंट कर लिया अब इस 1,26,000 को जो के हमारे पास पर्चेज़ की अमाउंट आई है हम यहां पर लिख देंगे income statement में यहां opening stock में purchases हमारी जमा होती है तो यहां पर हम लोग लिख देंगे 1,26,000 की जो हमारी purchases आई हैं तो 1,26,000 की purchases जो के हमने इस time period के दर्मियान की और हमारे पास 1 January को जो stock था जिसे हम opening stock कहते हैं अगर हम लोग इसे जमा करें तो यह हमारे पास 1,56,000 बनता है तो यहां पर हमने लिख दिया 1,56,000 अब क्या आना चाहिए यहां पर हमारे पास closing stock भी नहीं है और closing stock को find किये बगएर हम लोग यह नहीं जान सकते कि हमारी inventory lost क्या है तो अगर हम लोग question को देखें तो question में जो हमें information given है इसमें यह हमारे पास है कि inventory but left inventory which cost rupees 1,250 यानि जो inventory बच गई है उसकी amount हमें given है यह है 1250 लेकिन closing inventory हमारी क्या होती है closing inventory हमारी वो तमाम inventory होती है जो साल के end पर या जो हमारी ending date है closing entry उसको जो हमारे पास stock पढ़ा होता sorry closing entry नहीं closing inventory तो inventory जो 10 April को हमारे पास पढ़ी होती अगर चोरी ना होती उस सूरत में तो वो हमारी closing inventory होती लेकिन हमारे पास यह जो inventory given है यह वो है कि चोरी के बाद जो अभी हमारे पास जितनी की चीज़ें पढ़े होई है तो हम देखेंगे कि closing inventory की असल amount actual amount होनी क्या चाहिए थी हमारे पास नहीं given अब इसको हम लोग किस सरह से find करेंगे इसके इलावा हमारे पास इससे related such information नहीं given जैसे receivable given है उससे हम लोग receivables को देखकर अपनी sales जान सकते हैं पेबस को देखकर हम अपनी purchase जान सकते हैं opening inventory given है एक और जो information हमारे पास given है वो है Salim sells his good at a markup of 25% यानि Salim अपनी चीज़ें बेचते हैं 25% markup पर अचा अब जो markup की information है वो इस्तमाल करके हम लोग अपना gross profit या business का gross loss जान सकते हैं और अगर हमारे पास यहां पर gross profit या gross loss आ जाए तो क्या figure रह जाएगी सिर्फ ये closing stock की value रह जाएगी तो ये value जो है ये हम लोग अपनी reverse calculation करके ये जो balancing figure है वो हम लोग closing stock की value अपनी find कर सकते हैं तो इस ते जो हमारी next video होगी उस पे हम देखेंगे हम mark up के through किस तरह से अपना profit या हम अपना loss जो आ सकता है यहां पर जानेंगे और फिर उससे किस तरह closing stock को find करेंगे और फिर closing stock से किस तरह से हम वो value of lost goods यानि जो goods चोरी हो गई हैं उनके value calculate करते हैं करते हैं